हेलो दोस्तों, मैं हूं ऋषिकेश और आप देख रहे हैं Sports Kop. और आज इस video में मैं आपसे बात करने वाला हूं Women's Big Bash League के मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा Perth Scorchers versus Brisbane Heat के बीच में Perth के the WACA cricket stadium के अंदर 5 November को दोपहर के दो बज के चालीस मिनट पर। और इस मुकाबले का लाइव टेलीकास्ट होने वाला है Sony Sports Network के ऊपर। अगर मैं आपसे बात करता हूं पिच रिपोर्ट के बारे में, तो ये बात हम सभी को पता है वैका का जो पिच है बहुत ही फास्ट पिच है, यहाँ पे तेज गेंदबाजों को हेल्प मिलने वाली है। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले गेंदबाजी करना चाहेगी इस मैदान पर। सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूं Perth स्कॉचर्स के बारे में, जिनको दो में से एक मुकाबले में जीत मिली है। पिछले मुकाबले में ये टीम हार गई थी, जो कि मैंने आपको पिछले video के अंदर बताया भी था। अब देखो, इस टीम को एनालाइज करना काफी सिंपल है। ये टीम बैटिंग के अंदर भी तीन प्लेयर्स पर रिलाई करती है और बॉलिंग के अंदर भी तीन प्लेयर्स के ऊपर ही रिलाई करती है। इस टीम का टॉप ऑर्डर इस टीम की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है, खास करके इस टीम के दोनों ओपनर्स। बेथ मूनी इस टीम के लिए ओपन करती है, मेरे हिसाब से टूर्नामेंट की वो सबसे अच्छी बल्लेबाज है, ऑस्ट्रेलिया के लिए भी ओपन करती है, उनको अच्छा करना पड़ेगा इस टीम के लिए। बहुत ही कमाल की ओपनर हैं। और कप्तान सोफी डिवाइन वापस आ चुकी हैं, वो बैटिंग भी करेंगी बॉलिंग भी करेंगी। इस ट्रैक पर तो उनको बॉलिंग करने के अंदर भी काफी मजा आएगा, पर मेन उनको बैटिंग में ध्यान देना पड़ेगा। तो ये जो ओपनिंग कॉम्बिनेशन है ना Perth का, वो इस टीम की बैटिंग के अंदर काफी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाने वाला है। फिर एमी जोन्स इस टीम के अंदर इंग्लैंड की आती हैं, वो भी मिडल ऑर्डर के अंदर काफी अच्छा करके दिखाएंगी। तो ये जो तीन जो तीन प्लेयर्स हैं, एमी जोन्स हो गई आपके पास, सोफी डिवाइन हो गई और आपके पास बेथ मूनी हो गई, ये तीन इनके पास मेन मेन बल्लेबाज होने वाली है इस टीम के लिए। फिर इंडिया के दयालन हेमलता भी हैं, पर वो इतनी बड़ी प्लेयर नहीं है, मेन तो ये तीन प्लेयर्स ही होने वाली है। अगर मैं आपको तीन मेन बॉलर्स के बारे में बताऊं तो एलेना किंग इस टीम की सबसे अच्छी गेंदबाज है, विकेट्स निकालती हैं पिछले मुकाबले के अंदर, तो बल्लेबाजी भी काफी डिसेंट करी, तो वो काफी अच्छे स्पिनर है। उसके अलावा अगर मैं आपसे बात करता हूं तो आपके पास एमी एडगार का ऑप्शन है, एमी एडगार एक काफी अच्छी तेज गेंदबाज हैं और क्लोई एंसवर्थ भी है इस टीम के अंदर। तो क्लोई एंसवर्थ, एमी एडगार और एलेना किंग, ये तीनों इस टीम की सबसे अच्छी गेंदबाज हैं। लिली मिल्स का भी ऑप्शन है, वो एक और अच्छी प्लेयर हैं, पर मेन जो तीन है वो इनकी अच्छी गेंदबाज हैं। तो काफी अच्छा बैलेंस है Perth की टीम के पास। भले टीम पिछला मुकाबला हार गई, पर यह टीम इस मुकाबले के अंदर वापसी कर सकती है। अब मैं आपसे बात करता हूं Brisbane Heat के बारे में, जिनको लगातार दो मुकाबले जीतने के बाद पिछले मुकाबले के अंदर एक हार झेलनी पड़ी। और सही बताऊं, Brisbane Heat के पास एक बहुत ही शानदार टीम है और ये लोग इस मुकाबले के अंदर वापसी करना चाहेंगे। अगर मैं आपसे बात करता हूं बल्लेबाजी के बारे में, तो दो बहुत ही कमाल की ओपनर है ब्रिस्बेन के पास भी। पहली आती है ग्रेस हैरिस, जो कि मेरे हिसाब से टी ट्वेंटी की क्या ही धमाकेदार प्लेयर है, लंबे लंबे छक्के मारती है भाई साहब, एक बहुत ही तगड़ी प्लेयर, और उनका साथ देती है जॉर्जिया रेडमैन। ये दोनों पिछले साल बहुत ही कमाल खेली थी और इस साल भी ये लोग अच्छा करना चाहेगी। जेमिमा रॉड्रिगेज ने भी, भी ब्रिस्बेन को ज्वाइन कर लिया है, पिछले मुकाबले के अंदर भी अच्छा खेली। जेमिमा रॉड्रिगेज भी टी ट्वेंटी की काफी अच्छी प्लेयर हैं। तो ये तीनों टॉप तीन के अंदर खेलती है ब्रिस्बेन के पास, तो आप सोच के देखो इनकी बैटिंग कितनी शानदार है। और लॉरा हैरिस भी है इस टीम के अंदर, तो बैटिंग के अंदर ब्रिस्बेन एक बहुत ही शानदार मुझे टीम लगती है। और ऑलराउंडर डिपार्टमेंट के अंदर इस टीम के पास जैस जोनासन का ऑप्शन है, ऑस्ट्रेलिया से आती है, कप्तान है इस टीम की, बल्लेबाजी भी कमाल करती है, स्पिन बॉलिंग भी करती है इस टीम के लिए। तो भाई ऑलराउंडर के रूप में भी इस टीम के पास एक बहुत ही कमाल की प्लेयर है। अगर मैं आपसे बात करता हूं गेंदबाजी के बारे में तो चार चार विकेट मिले हैं शिखा पांडे को भी, ग्रेस पार्सन्स को भी। इन दोनों ही गेंदबाजों ने इस साल बहुत ही तगड़ी गेंदबाजी करी। ओवरऑल भी दोनों बहुत अच्छी प्लेयर हैं। शिखा पांडे इंडिया की हैं, ग्रेस पार्सन्स ऑस्ट्रेलिया की, दोनों चार चार विकेट निकाल चुकी हैं। निकोला हैनकॉक भी है इस टीम के अंदर। हैनकॉक पिछले साल क्या ही तगड़ा खेली थी, लगातार विकेट्स निकालती निकोला हैनकॉक भी, तो उनकी गेंदबाजी के ऊपर भी आप नजरें बना के रखिएगा। और नेडिन डी क्लर्क भी इस टीम के अंदर जो कि आती है साउथ अफ्रीका से। तो इस टीम के पास पांचों की पांचों जो गेंदबाज है ना इंटरनेशनल लेवल की हैं और बल्लेबाजी के अंदर भी मैंने आपको काफी शानदार नाम गिना दिए। तो भले ये टीम पिछला मुकाबला हार गई पर ये टीम इस मुकाबले के अंदर वापसी कर सकती है। आप मुझे कमेंट करके बताओ कि इस मुकाबले में कौन सी टीम को जीत मिलेगी और इस मुकाबले की फैंटेसी टीम आने वाली है स्क्रीन के ऊपर। तो ये मुकाबला वैसे काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, पर मेरी पिक होगी इस मुकाबले के अंदर Brisbane Heat. मुझे लगता है इस मुकाबले में जीत मिलने वाली है Brisbane Heat को। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को इस तरह वीडियोस देखने के लिए। मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो के अंदर और याद रखिएगा Sports नहीं तो कुछ नहीं।